Bismillahirrahmanirrahim. Viewers, welcome to Study Hub. Our today's topic is Introduction to Accounting and its important terms. आज के हम लेक्चर में डिस्कस करेंगे इंट्रोडक्शन टू Accounting और इसकी जो इम्पॉर्टेंट टर्म्स हैं, इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज़ हैं Accounting में जो यूज़ होती हैं, उनको डिस्कस करेंगे और उनको डिटेल के साथ जो है एक्सप्लेन करेंगे। उसके साथ साथ जो हमने प्रीवियस लेक्चर Accounting का डिलीवर किया था उसमें हमने Accounting की डेफिनेशन और Accounting के जो मेन कंसेप्ट्स थे, बेसिक कंसेप्ट्स, उनको हमने डिटेल में एक्सप्लेन किया था। सो, वो वीडियो भी चैनल पर मौजूद है। जिन व्यूअर्स ने वो वीडियो नहीं देखी, चैनल पर विज़िट करें और Accounting और उसके जो मेन कंसेप्ट्स हैं Accounting के वो देखें, ताकि आपको जो है Accounting की और Accounting के कंसेप्ट्स की जो है बेटर अंडरस्टैंडिंग हो। सो, आज का जो हमारा लेक्चर है व्यूअर्स वो होने जा रहा है इंट्रोडक्शन टू Accounting के ऊपर कि Accounting बेसिकली है क्या और Accounting में जो इंपॉर्टेंट जो टर्मिनोलॉजीज यूज़ होती हैं वो क्या क्या हैं, उसको हम डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में। सो, इसके साथ एक रिक्वेस्ट होगी कि लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि फ्यूचर में जितनी भी हम लेक्चर्स डिलीवर करेंगे वो आप तक टाइमली पहुंच सकें। सो, वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज की। तो हमारा आज का टॉपिक है जो है इंट्रोडक्शन टू Accounting के ऊपर है और आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Accounting क्या होती है और इसमें जो है इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज़ हैं वो क्या हैं। सो, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे book keeping, what is book keeping, definition of book keeping हम देखेंगे। उसके बाद जो सम इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं लाइक ट्रांजैक्शन है, बिजनेस है, प्रोप्राइटर है, कैपिटल है, ड्राइंग्स है, परचेजेस है, purchases return, sales, sales return, जो इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज यूज़ होती हैं ये क्या हैं Accounting में, एसेट्स क्या हैं, लाइबिलिटीज़ क्या हैं, वाउचर्स क्या हैं, इनको हम देखेंगे। उसके साथ साथ हम डिस्कस करेंगे अकाउंट क्या होता है, कमीशन क्या है, ये तमाम इक्विटी क्या होती है और स्टॉक क्या होता है, गुड्स एंड मर्केंडाइज क्या होती हैं, ये तमाम टर्मिनोलॉजीज हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। उसके साथ साथ हम देखेंगे कि डबल एंट्री सिस्टम क्या होता है, डबल एंट्री सिस्टम को हम थारोली स्टडी करेंगे। उसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट Accounting में कि बेसिक जो मीनिंग है Accounting का उसमें क्या है और इसकी जो फर्दर हम एक्सप्लेनेशन करेंगे, रिकॉर्डिंग, क्लासीफाइंग, समराइजिंग, इनको हम फर्दर एक्सप्लेन करेंगे Accounting में। उसके साथ साथ Accounting की ब्रांचेस को हम देखेंगे कि Accounting की कितनी ब्रांचेस हैं, financial Accounting, cost Accounting, management Accounting. So इनके जो है प्रॉपर जो इन Accounting के जो कंसेप्ट्स हैं उनको देखेंगे, उनको क्लियर करेंगे और इनकी जो यूटिलाइजेशन है स्पेसिफिकली हर एक Accounting की, उसको हम आज की वीडियो में देखेंगे। उसके साथ साथ हम देखेंगे कि मैनेजमेंट, ऑनर्स, क्रेडिटर्स, ये टर्मिनोलॉजीज़ क्या हैं और उसके साथ हम देखेंगे कि Accounting जो सिस्टम्स हैं ये किस कितने सिस्टम यूज़ होते हैं और इसमें जो है कैश सिस्टम क्या चीज़ है और अक्रूअल सिस्टम क्या चीज़ है, तो डिफ्रेंशिएट करेंगे अक्रूअल सिस्टम ऑफ Accounting में और कैश सिस्टम में। उसके साथ साथ हम देखेंगे कि Accounting साइकिल क्या है, Accounting cycle को कैसे एक्सप्लेन किया जाता है, ये तमाम चीज़ें आज की वीडियो में हम डिस्कस करने लगे हैं। वीडियो अगर लंबी भी हो जाती है तो प्लीज़ मेक श्योर करना है कि वीडियो को आपने कंप्लीट देखना है, ताकि तमाम जो है इंट्रोडक्टरी कंसेप्ट और इंट्रोडक्शन के जो टर्मिनोलॉजीज़ हैं Accounting से रिलेटेड, ये आज की इस वीडियो में आपको समझ आ सके, ताकि कभी भी इन फ्यूचर में भी किसी भी एग्ज़ाम में आपको कहीं पर भी प्रॉब्लम ना हो कि ये बेसिक जो टर्मिनोलॉजीज़ हैं ये Accounting की, इनको आप एक्सप्लेन करने में या इनको आप किसी भी एग्जामिनेशन में, इंटरव्यू में या कहीं भी आपने एग्ज़ाम देना हो तो without any hesitation, without any difficulty आप इन चीज़ों को अटैम्प्ट कर सकें। सो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा लेक्चर। सो सबसे पहले हमारे पास आता है व्यूअर्स इंट्रोडक्शन, और उसमें हम देखते हैं कि बुक कीपिंग क्या चीज़ है। डेफिनेशन ऑफ बुक कीपिंग हम देखते हैं कि वो क्या चीज़ है। The word book और book means books of accounts and keeping implies maintaining in proper form and order. यानी कि जो बुक कीपिंग एक मीन्स है हमारे पास, बुक्स ऑफ अकाउंट्स को हमने देखना है क्योंकि accounting is the language of business. तो बुक कीपिंग हमने यहाँ पर जो है बुक्स को मीन करना है बुक्स ऑफ अकाउंट्स में। Thus book keeping may be defined as the art of recording business transactions in books in a regular and systematic manner. It has been defined by different experts. So bookkeeping जो है इसको डिफाइन किया गया है कि आर्ट है रिकॉर्डिंग जो करनी है हमने बिजनेस ट्रांजैक्शंस की बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एक सिस्टमेटिक मैनर के साथ, और डिफरेंट एक्सपर्ट्स ने जो इसको एक्सप्लेन किया है वन बाय वन वो देख लेते हैं। नंबर वन हमारे पास जो आता है बुक कीपिंग की definition, the science and art of correctly recording in books of account all those business transactions that result in the transfer of money's worth. आसान अल्फाज में आपको बता दूं कि book keeping is the art and science of recording the books of account, कि बुक कीपिंग जो है एक आर्ट है जिसमें हम रिकॉर्ड करते हैं बुक्स ऑफ अकाउंट को, वो तमाम ट्रांजैक्शंस जो कि ट्रांसफ़र करती हैं मनी से रिलेटेड कोई भी ट्रांजैक्शन होती है उनको हम रिकॉर्ड करते हैं। बुक कीपिंग में आप ट्रांजैक्शन भी इसमें एक टर्मिनोलॉजी यूज़ हो रही है, आगे चल के मैं आपको बताऊंगा कि ट्रांजैक्शन क्या चीज़ होती है। उसके बाद हम देखते हैं जी कि book keeping the art and science of recording business transaction in such a systematic way as a trader may know the result of his trade at the end of a certain period and may also prove the accuracy of such record. यानी कि बुक कीपिंग एक ऐसा सिस्टमेटिक रिकॉर्ड है जिसमें एक ट्रेडर जो है वो सर्टन पीरियड के बाद भी वो अपनी जो है ट्रेड को, अपनी जो ट्रांजैक्शंस को जो उसने की होती हैं उसको देख सकता है और उनकी एक्यूरेसी को वो चेक कर सकता है। सो व्यूअर्स, हमने बुक कीपिंग को समझा। चलते हैं हमारी जो नेक्स्ट मेन इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज़ हैं Accounting की। नंबर फर्स्ट जो हमारे पास आ रही है ट्रांजैक्शन। ट्रांजैक्शन को देखते हैं कि ट्रांजैक्शन क्या चीज़ है।
Any dealing between two persons or things is a transaction. कोई भी dealing between the two person or things कि वो एक्सचेंज करते हैं कोई भी चीज़ या डील करते हैं दो कोई भी दो पर्सनस तो वो ट्रांजैक्शन कहलाती है। It may relate to purchase and sale of goods, receipts and payments of cash and rendering of services. वो कुछ purchase of sale of goods and services भी हो सकती है, पेमेंट ऑफ कैश भी हो सकती है और रेंडरिंग गुड्स एंड सर्विसेज भी हो सकती हैं। सो, अब फर्दर हम देख लेते हैं कि ट्रांजैक्शंस जो हैं, transaction is of two kinds, दो टाइप्स की जो ट्रांजैक्शंस होती हैं। नंबर फर्स्ट जो हमारे पास आती हैं cash transactions and number second जो होती हैं क्रेडिट ट्रांजैक्शंस। क्विकली मैं इसको डिस्क्राइब करूंगा ब्रीफली ताकि ज़्यादा वक्त भी हमारा ना लगे और वीडियो को एक लिमिटेड टाइम में हम मैक्सिमम चीज़ों को जो है वो अंडरस्टैंड कर सकें। सो अगेन एक रिक्वेस्ट होगी कि चैनल को आपने सब्सक्राइब ज़रूर करना है ताकि तमाम जो है लेटेस्ट लेक्चर्स आप तक पहुंचते रहें। सो डिस्कस कर रहे थे हम kinds of transaction which is cash transaction and credit transaction. When cash is paid or received as a result of an exchange, the transaction is said to be cash transaction. Simple, अगर आप पैसों का तबादला करते हैं, मनी को एक्सचेंज करते हैं, कोई भी ट्रांजैक्शन गुड्स और सर्विसेज आप परचेज और सेल कर रहे होते हैं, उसमें जो एक्सचेंज में हम कैश को भी इन्वॉल्व करते हैं तो हमारी कैश ट्रांजैक्शंस होती हैं। और whenever the payment or receipt of cash is postpone, future date में अगर हम करते हैं या कैश रिसीव्ड पेमेंट्स को पोस्टपोन करते हैं तो this transaction is said to be credit transaction. ये उधार की ट्रांजैक्शन जिसको हम कहते हैं अल्फाज में कि जो उधार में लेन देन हम करते हैं उनको क्रेडिट ट्रांजैक्शन कहते हैं, जिसकी हम फ्यूचर में पेमेंट रिसीट या पे करते हैं। सो, ये थी ट्रांजैक्शन के ट्रांजैक्शन जो है आपको मैंने समझाई कि any dealing between the two person or things it may be relate to the purchase of sale goods और कमोडिटीज। नेक्स्ट हमारे पास एक टर्म आती है which is business. What is business? Business it includes any activity undertaken for the purpose of earning profit. Business viewers, कोई भी एक्टिविटी जिसको अंडरटेकन किया जाता है, जिसको कैरी किया जाता है for the purpose of earning profit. अगर हमारा मकसद किसी भी एक्टिविटी का मुनाफा कमाना जो है उसको हम बिजनेस में लेके आते हैं। फॉर एग्जांपल बैंकिंग बिजनेस है, इंश्योरेंस बिजनेस है और मर्केंटाइज बिजनेस जो है, एग्जांपल्स हैं इसकी बिजनेस की। It includes any activity undertaken for the purpose of earning profit, उसको हम कहेंगे बिजनेस। नेक्स्ट व्यूअर्स हमारे पास जो टर्म आती है which is proprietor. He is the owner of a business, he invests capital in it, gives his time and attention to it. Proprietor जो है ऑनर ऑफ the capital है, जो टर्म यूज़ होती है Accounting में, प्रोप्राइटर को हम ऑनर कहते हैं जो कि इन्वेस्टमेंट करता है और बिजनेस को जो है स्टार्ट करता है। उसके साथ साथ capital, capital the amount with which the trader starts his business और the amount which is actually invested in the business at any given time is known as capital. Capital वो अमाउंट है, कैपिटल सरमाया, जिसके ज़रिए से कोई ट्रेडर, कोई तजारत करने वाला बंदा जो है अपने कारोबार में पैसा लगाता है और पैसे से जो बिजनेस स्टार्ट करता है उसको हम कहते हैं capital. This is the owner's financial interest जो और होल्डिंग इन द बिजनेस, जो ऑनर्स का जो है जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट करता है, स्टार्ट करता है बिजनेस को, उस पैसे को हम कहते हैं कैपिटल। नेक्स्ट हमारे पास जो टर्मिनोलॉजी है which is drawings. The cash or goods taken away by the proprietor from the business for his personal use are called drawings. अब प्रोप्राइटर हमने टर्मिनोलॉजी देखी कि प्रोप्राइटर ऑनर होता है और ऑनर जब जो है प्रोप्राइटर जो है कैश या कोई भी गुड्स जो है बिजनेस से अपने पर्सनल यूज़ के लिए निकालता है तो उसको हम कहते हैं ड्राइंग्स। इस टर्मिनोलॉजी जो है Accounting में यूज़ होती है और इस Accounting term में इसको हम कहते हैं ड्राइंग। अगर कोई भी जो है ऑनर अपने पर्सनल यूज़ के लिए कैश या गुड्स को लेता है बिजनेस से। नेक्स्ट जो है हमारे पास परचेजेज भी और गुड्स परचेज और कॉल्ड परचेजेज। कोई भी गुड्स को परचेज किया जाता है तो वो परचेज कहलाती हैं, वेरी सिंपल है। परचेजेज रिटर्न, अगर परचेज कोई डिफेक्टिव निकल आती है तो परचेजेज रिटर्न कहलाएंगी। सेल्स गुड्स आर सोल्ड, वो सेल्स कहलाती हैं। सिंपल सी है, मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रहा, ब्रीफली बता कर आगे बढ़ रहा हूँ क्योंकि ये जो टर्म्स जो है नेम से शो हो रहा है कि आपको समझ आ रही होंगी। नेक्स्ट चलते हैं, हमारे पास कमीशन है। It is a form of remuneration और सर्विसेज रेंडर्ड। कोई, कोई भी पर्सन जो है अपनी सर्विसेज देता है तो उसमें जो है वो रेमुनरेशन जो रिसीव करता है उसको हम कहते हैं कमीशन। और इसमें जो है कमीशन और एक्सपेंस में एक्सप्लेनेशन में आपको कर दूं कि एक्सपेंस जो होता है it means an expenditure whose benefit is finished और enjoyed immediately such as salaries. कि एक्सपेंस वो होता है जिसका जो है एक्सपेंडिचर जो है इंजॉयड कर लिया जाता है इमीडिएटली, लाइक सैलरीज, रेंट हैं, तो ये हमारे जो हैं एक्सपेंसेस हैं इन बिजनेस टर्म में हम देख रहे हैं। तो कमीशन जो है वो सर्विसेज को रेमुनरेशन के ज़रिए से दिया जाता है। उसके साथ अकाउंट जो है, account a summarized record of transactions relating to a person or thing is called account. Account की डेफिनेशन जो है कि एक रिकॉर्ड होता है ट्रांजैक्शंस का related to a person, person से भी रिलेट कर सकता है, किसी ऑर्गेनाइजेशन से भी रिलेट कर सकता है, तो इसको हम अकाउंट कहते हैं। Then हमारे पास आते हैं डेटर, क्रेडिटर, एसेट्स, लाइबिलिटीज़। तो देखते हैं हमारे पास डेटर क्या है। डेटर को बेसिकली अकाउंट्स रिसीवेबल जो होते हैं, a person who owes money to another is called debtor. कि अगर एक कोई पर्सन है उसने मनी को ऑन किया होता है किसी दूसरे शख्स से तो वो डेटर कहलाता है। When we say that we owe to mister Rahim's 200, अगर हमने जो है मिस्टर रहीम से 200 रुपया लिया है तो हम मिस्टर रहीम के जो हैं डेटर हैं 200 रुपये के।
और जो क्रेडिटर है person who pays out something creditor जो होता है, वो जो पर्सन जो होता है pays out something to whom money is owing is called creditor it is also termed as account payable so जो क्रेडिटर है person who pays out something और to whom money is owing is called creditor it is also termed as account payable इसको अकाउंट पेएबल भी कहते हैं। The person जो है जो है हु पे आउट जो मनी और something to whom money is owing तो जिसको जो है मनी जो है अकाउंट्स पेएबल में की जाती है और उसको हम क्रेडिटर भी कहते हैं। उसके साथ assets these are the things of value possessed by a trader such as building land machinery furniture ये जो एसेट्स होते हैं हमारे, इनको हम जो कहते हैं बिल्डिंग लैंड और फर्नीचर में फर्नीचर और मशीनरी ये हमारे एसेट्स होते हैं जो पोजेस किए जाते हैं ट्रेडर में। लाइबिलिटीज़ जो होती हैं they are the debts due by a business to its proprietor others जो डेट्स होते हैं, हमारा जो उधार लिया होता है बिजनेस का, वो हमारी लाइबिलिटीज़ होती हैं। इसके साथ साथ जो है वाउचर यानी रिटन एविडेंस होता है किसी भी ट्रांजैक्शन का, उसको हम वाउचर कहते हैं। उसके साथ साथ हमारे पास जो है नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी है, जो है equity. A claim which can be enforced against the assets of the firm is called equity. The rights to proprietor are called equities. Equities are two types, the business and called liabilities. Uh, the two types of equities are the right to creditors and right to owners. The equities of creditors represents debts to the business are called liabilities. So liabilities जो है क्लेम जो होता है प्रोपाइटर्स का बिजनेस में वो उनकी इक्विटी होती है। Claim can be enforced against the assets of a firm is called equity. उसके बाद हम चलते हैं व्यूअर्स जो नेक्स्ट हमारे पास जो एक टर्म है which is double entry system. Double entry system of bookkeeping owes its origin to an Italian merchant named Lucas Pacioli जो था इटालियन मर्चेंट जो था Accounting का जो फादर भी इसको कहा जाता है लुकस पिकोली को, उसने जो बुक कीपिंग का जो जो हमें जो है डबल एंट्री सिस्टम दिया, उसमें जो है the book double entry system में हम देखते हैं कोई भी हम ट्रांजैक्शन कंडक्ट करते हैं तो उसको दो एस्पेक्ट्स होते हैं, एक डेबिट और क्रेडिट। तो डेबिट और क्रेडिट दोनों जो है एंट्रीज जो है उसको रिकॉर्ड किया जाता है। Double entry book keeping can be identified system of recording transactions having two fundamental aspects, one involve the receiving of a benefit and other giving the benefit. तो जो दो every transaction involves two aspects, one aspect is receiving and one is giving. तो इसको है हम डेबिट और क्रेडिट के ज़रिए से डबल एंट्री सिस्टम को लिखते हैं। किसी भी ट्रांजैक्शन की जो हैं दो एस्पेक्ट्स होते हैं उसको हम कहते हैं डेबिट एंड क्रेडिट, और इसी तरह डबल एंट्री सिस्टम इसको लिया जाता है। उसके बाद व्यूअर्स हम देखते हैं Accounting को जो मीनिंग क्या है Accounting का। Accounting is art of recording, classifying and summarizing in terms of money transactions and event financial character. के Accounting जो है हमारे पास आर्ट है रिकॉर्डिंग, क्लासीफाइंग और समराइज करते हैं जिसके ज़रिए से मनी के ट्रांजैक्शंस को, फाइनेंशियल करेक्टर को उसके साथ रिकॉर्ड करते हैं हम Accounting जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स में जो Accounting मनी के ट्रांजैक्शंस हो रही होती हैं उनको क्लासीफाई करते हैं, प्रोसेस ऑफ ग्रुपिंग ट्रांजैक्शंस को समराइज़ करते हैं जो तमाम मैनर्स में अंडरस्टैंडेबल यूज़फुल मैनेजमेंट के लिए, ताकि वो जो है उस इंफॉर्मेशन को जो है प्रॉपरली यूज़ किया जा सके ट्रेडिंग प्रॉफिट अकाउंट में और बैलेंस शीट में जो है। उसके बाद हम ब्रांचेज ऑफ Accounting को देख लेते हैं। Accounting की मेन तीन ब्रांचेज हैं। नंबर एक फाइनेंशियल Accounting है, नंबर टू कॉस्ट Accounting है और नंबर थर्ड जो है मैनेजमेंट Accounting हमारे पास आती है। Financial Accounting it is original form of Accounting. जो फाइनेंशियल Accounting है ओरिजिनल फॉर्म ऑफ Accounting है, it is mainly confined to the prepare of financial statements. के जरिए हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को प्रिपेयर करते हैं for the use of outsiders, creditors, banks and financial institutions. तो फाइनेंशियल Accounting के ज़रिए से हम जो है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को प्रिपेयर करते हैं ताकि उनको इफेक्टिवली यूटिलाइज़ किया जा सके क्रेडिटर्स के थ्रू, आउटसाइडर्स, बैंक के थ्रू या जितने भी स्टेक होल्डर्स होते हैं उसको वो यूटिलाइज़ करते हैं। Cost Accounting, function of cost Accounting is to ascertain the cost of a product and to help the management. Cost Accounting का बेसिक पर्पस ये होता है कि ascertain the cost of a product. Cost of a product, जितनी कोई भी प्रोडक्ट होती है उसमें जो तखमीना लागत होता है कॉस्ट Accounting के ज़रिए से हम उसको देखते हैं कि उसको असरटेन करते हैं cost. Management Accounting, Accounting and management that is Accounting which provides necessary information to the management for discharging functions. Management Accounting में जो Accounting information provide करती है मैनेजमेंट को discharging functions, reproduction, financial accounts और तमाम जो चीज़ें होती हैं मैनेजमेंट के डिसीजन से रिलेटेड, कंट्रोल से रिलेटेड और मैनेजमेंट Accounting को डिस्कस किया जाता है, इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है इसमें मैनेजमेंट को। उसके बाद जो नेक्स्ट हमारे पास से आ जाती हैं टर्मिनोलॉजीज, उसमें जो है हमारे पास सिस्टम ऑफ Accounting आते हैं। हमारे पास दो तरह के सिस्टम होते हैं, कैश सिस्टम ऑफ Accounting आता है और उसके साथ साथ एक्यूरल सिस्टम ऑफ Accounting आता है। A cash system of Accounting is a system in which Accounting entries are, entries are made only when cash is received or paid. Account, cash base as name shows कि Accounting की तमाम जो हमने रिकॉर्ड बुक्स ऑफ अकाउंट में लेकर आना होता है वो तब भी लाना होता है जबकि कैश को हमारे पे और रिसीव किया जाता है, तो कैश बेस्ड सिस्टम में हम जो है कैश रिलेटेड ट्रांजैक्शंस करते हैं। जबकि एक्रूअल सिस्टम ऑफ Accounting में Accounting entries are made on the basis of amount having become due for the payment और रिसीव। तो इसमें जो है this accrual basic system में हम कैश अगर हमारे पास नहीं भी आ रही होती लेकिन हम ट्रांजैक्शन कंडक्ट कर ली होती है और इवेंट जो है हो चुका होता है, लेकिन ट्रांजैक्शन के कंडक्ट होने के बाद में भी जो है फ्यूचर में कैश रिसीव्ड और पेमेंट हो, लेकिन इसको भी हम बुक्स ऑफ अकाउंट्स में लिखते हैं, तो ये इसको हम कहते हैं accrual, accrual system of Accounting. No number जो है लास्ट हमारे पास जो है आज के वीडियो में Accounting साइकिल है, इसको हम डिस्कस कर लेते हैं। Accounting साइकिल जो है फर्स्ट हमारे पास जो Accounting साइकिल में जो चीज़ आती है वो ट्रांजैक्शन होती है। ट्रांजैक्शन को मैं डिस्कस कर चुका हूँ आपसे। उसके बाद ट्रांजैक्शन कोई भी होती है, हैपनिंग होती है, इवेंट होता है, सेल्स ऑफ गुड्स और परचेज होती है, तो उसको हम रिकॉर्ड करते हैं जर्नल में। जर्नल से हम ट्रांसफ़र करते हैं उसको स्पेसिफिक लेजर में बाय नेम। जर्नल में एंट्री करने के बाद लेजर में ट्रांसफ़र करते हैं उसके पर्सनल अकाउंट में। उसके बाद उसको ट्रायल बैलेंस में उसको लेकर जाया जाता है और उनका जो है बैलेंस को जो है इक्वलाइजेशन देखी जाती है। उसके बाद जो है फाइनल अकाउंट्स में जो है उसके जो है ट्रेडिंग फाइनल अकाउंट्स में उसको डिस्कस किया जाता है और फाइनल अकाउंट के बाद जो है एक इनकम स्टेटमेंट तैयार की जाती है, जिसमें हमें जो है प्रॉफिट एंड लॉस हमें जो है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का, किसी भी फर्म का हमें पता चलता है इनकम स्टेटमेंट से। उसके साथ साथ बैलेंस शीट में आपको बता चलूँ कि बैलेंस शीट क्या होती है। बैलेंस शीट जो है किसी भी फाइनेंशियल जो है ऑर्गेनाइजेशन की हमें जो है फाइनेंशियल पोजीशन बताती है, एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ हमें बताती है कि बैलेंस शीट के ज़रिए हमें जो है financial position of the business जो है पता चलता है। सो व्यूअर्स वाइंड अप करते हैं, क्लोज करते हैं आज का ये लेक्चर हमारा जो था इंट्रोडक्शन टू Accounting और मेन इंपॉर्टेंट terms के ऊपर Accounting की। होप व्यूअर्स की आपको बेहतरीन तरीके से अंडरस्टैंडिंग हो गई होगी इंपॉर्टेंट terms की जो Accounting में यूज़ होती हैं। और कोई भी स्टूडेंट जो है, चाहे वो किसी भी स्टडी से रिलेटेड है, चाहे वो मास्टर्स का स्टूडेंट है, ग्रेजुएशन का है या इंटरमीडिएट का है, I com, B com, M com और M B A, master of business administration या सी ए का वो स्टूडेंट है या कहीं भी वो जो है अकाउंटेंसी को स्टडी कर रहा है, उसके लिए जो है बहुत फ्रूटफुल आज ये वीडियो थी। होप तमाम चीज़ें आपने देखी हैं। एक नेक्स्ट वीडियो हम लेकर आएंगे, उस तब तक के लिए आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि जो है तमाम फ्यूचर के जो लेक्चर्स आप तक टाइमली पहुंच सकें और आप उनको जो है यूज़ कर सकें। सो व्यूअर्स आज तक के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर, फ़ी अमान अल्लाह।